रीयूज स्लाइड ऑप्शन की मदद से आप किसी दूसरी प्रेजेंटेशन की slides को अपनी इस प्रेजेंटेशन में यूज़ कर सकते हो। जैसे मैंने ऑलरेडी डेस्कटॉप पर एक प्रेजेंटेशन बना रखी है माई पीपीटी के नाम से, और इस प्रेजेंटेशन में मैंने कंप्यूटर, माउस, कीबोर्ड से रिलेटेड को स्लाइड बना रखी है। मैं चाहता हूँ इस प्रेजेंटेशन की slides को अपनी ब्लैंक प्रेजेंटेशन में यूज़ करना। सबसे पहले मैं कंट्रोल एन प्रेस करके एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन मैंने ओपन कर ली है। आप चाहो तो ऑलरेडी अगर आपने कोई प्रेजेंटेशन बना रखी है आप उसको भी ओपन कर सकते हो। तो मैंने अभी एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन ओपन करी और अब मैं चाहता हूँ कि इस प्रेजेंटेशन में ये जो slides है इनको इंसर्ट करना अपनी इस वाली प्रेजेंटेशन में। इसके लिए मैं new slide पे जाऊंगा और री यूज स्लाइड पे क्लिक करूंगा तो राइट साइड में एक नेविगेशन पेन आएगा। यहाँ पर आपको ब्राउज पे क्लिक करना है, आपकी कंप्यूटर की डायरेक्टरी ओपन हो जाएगी। अब आपको अपनी उस प्रेजेंटेशन को सिलेक्ट करना है जिसमें जिसकी स्लाइड आप यूज़ करना चाहते हो। तो मैं डेस्कटॉप पे जाऊंगा और यहाँ पर मेरी प्रेजेंटेशन है माई पीपीटी के नाम से। ओपन पे क्लिक करूंगा तो राइट साइड में मुझे उस प्रेजेंटेशन की सभी स्लाइड शो हो जाएगी। अब मैं चाहता हूं जैसे कि कीबोर्ड की स्लाइड को इंसर्ट करना अपनी इस प्रेजेंटेशन पे, तो मैं कीबोर्ड पे क्लिक करूंगा तो देखिए कीबोर्ड की स्लाइड यहां पर इंसर्ट होगी। अगर मैं चाहता हूं कंप्यूटर की स्लाइड को इंसर्ट करना तो कंप्यूटर पे क्लिक करेंगे तो कंप्यूटर की स्लाइड इंसर्ट हो जाएगी। अभी देखिए राइट साइड में जो यहाँ पर स्लाइड शो हो रही है इसमें मैंने डिज़ाइन भी दिया है, लेकिन जब मैं यहाँ पर अपनी स्लाइड को इंसर्ट कर रहा हूँ तो मेरे पास यहाँ पर सिर्फ कंटेंट आ रहा है, स्लाइड नहीं, उसका जो डिज़ाइन है वो नहीं आ रहा। तो अगर आप चाहते हो डिज़ाइन भी इंसर्ट करना तो नीचे आपको बॉटम में एक ऑप्शन मिलता है कीप सोर्स फॉर्मेटिंग का, आपको इस चेक बॉक्स को चेक कर देना है बस। इसके बाद जब आप किसी भी स्लाइड पे क्लिक करोगे तो कंटेंट के साथ उस स्लाइड का डिज़ाइन भी आ जाएगा। जैसे देखिए मदरबोर्ड का कंटेंट आ रहा है और उसमें जो डिज़ाइन मैंने उस वाली प्रेजेंटेशन में दिया था वो इस प्रेजेंटेशन में भी शो हो रहा है। तो अब आप किसी भी स्लाइड पे जब आप क्लिक करोगे तो आपका कंटेंट के साथ स्लाइड का डिज़ाइन भी आता रहेगा।